सल्मान खान को काला हिरन शिकार मामले में बड़ी राहत मिली है और अब वो सारे वीडियो और तस्वीरे वाइरल हो रही है जो सल्मान के पहली बार जील जाने की या उसके बात की है वहीं सल्मान का एक इंटर्वियो भी वाइरल हुआ है जहां वो पहली बार जील जाने का एक्सपिरियंस बाट रही है लेकिन अभी जो बताने जा रहे हैं वो बिल्कुल नया है सल्मान खान कुछ साल पहले रजजर्शर्मा के शो आपकी अदालत में पहुँचे थे इस शो के दुरान सल्मान खान ने बताया कि चिनकारक केस के लिए भी उन्हें जील जाना पड़ा था सल्मान ने कहा कि जब सजा सुनाई गई तो एक वकील मेरे विपक्ष में लड़ रहा था वो फूट फूट कर रोने लगा वो मेरे पास आया और कहता कि बहुत गलत हुआ आपके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था मुझे लगा कि ये क्या आदमी है कि थोड़ी दिर पहले मेरे खलाफ लड़ रहा था अब मेरे पास आकर रो रहा था लेकिन मुझे उसका ये करना काफी अच्छा लगा वहौर तलब है कि सल्मान के वकील ने अपील की थी कि सल्मान खान अच्छे आदमी है काफी सोशल वर्क करते हैं इसलिए उन्हें कम से कम सजा मिलने चाहिए लेकिन जजज ने कहा कि वो आदतन अपरादी हो चुके है न्यूस्रूम से फिल्म एड़ा की रिपोर्ट